चार मुखी रुद्राक्ष जी हाँ यह है रुद्राक्ष रुद्राक्षों की स्रेणी में काफी महद्वपोन माना जाता है इस रुद्राक्ष को स्वयम ब्रह्मा का स्वरूप कहा गया है अर्थात जो ब्रह्म देव इस रष्टी को जन्म देने वाले है इस रष्टी के क्ल जनरेटर है उन्हीं ब्रह्म देव से संबंध रखने वाला माना गया है चार मुखी रुद्राक्ष यह तो मनिष्ट के जीवन में सभी मनों कामनाओं को पूरा करने वाला है लेकिन कहा जाता है कि इस रुद्राक्ष के धारन करने से ब्रह्म हत्या का दोस नहीं लगता है के बुरे फल को नश्ट कर देता है अगर आपको अपने जीवन में बहुत जादा क्रियेटिविटी को बढ़ाना है अपने अंदर कुछ अद्बुद सक्तियों को जागरत करना है या फिर आप किसी बड़े रोग से परिसान है आपकी बद्दिक छमताएं कमजोर हैं सोचन करना चाहते हैं बहुत हार्ड वर्क करना चाहते हैं और किसी बी फिर्ड में आप अपनी जौब के लिए अपने विजिनेस के लिए अद्म भ्यापार आ म चाहते हैंус-चार मूखी का सोचने चाहर ने चार मुकी रुद्राक्ष चार प्रकार के बैभव देने वाला है नमबर एक धर्म, नमबर दो अर्थ, नमबर तिन काम और नमबर चार बोक्ष ये आपके जीवन में सकारात्मक विचार, अच्छे विचार, धारमिक्ता और अपने धर्म के प्रती जुकाब का विकास करता है अर्थ, अर्थात, ये जो रुद्राक्ष है, आपके जीवन में धन की कमी नहीं रहने देता है, धन को आकरसित करने के लिए कापी महदबपोन माना जाता है, काम, ये सभी मनों कामनाओं को पूरा करने वाला कहा गया है, चाहे आपके अंदर किसी भी प्रकार की कोई ये उस कामना की पूर्ती करने वाला माना गया है, चार मुखी रुद्राक्ष दारन करने वाले व्यक्ति को म्रत्यू के बाद मोक्ष की प्राप्ती होती है, कहा जाता है कि जिस व्यक्ति के गले में या सरीर पर चार मुखी रुद्राक्ष हो, उस व्यक्ति को स्वयम सिव मोक्ष प्रदान कर देते हैं ऐसा महद्वपुर्ण माना जाता है चार मुखी रुद्राक्ष इसके दारन करने से आपके अंदर गले से संबंदित परहिसानियां गले से संबंदित रोग रीड की हड़ी के रोग मस्तिष्क से संबंदित रोग और वहीं आपके किसी भी कोई भयंकर रोग हो तो उन सभी रोगों को भी नश्ट करने के लिए कापी महद्वपुर्ण माना जाता है कहा जाता है कि इस रुद्राक्ष को तांबे के पात्र में डाल कर रादवर रख दिया जाए और सुबह प्राता काल इसके जलका सेबन किया जाए तो सरीर में भयं कर से भयंकर रोग और परिशानियां दूर हो जाती है तो मित्रों आसा करता हूं इस वीडियो को देखकर आप समझ ही गए होंगे चार मुखी रुद्राक्ष धारण करने का क्या महत्व है और क्यों इसे धारण किया जाता है सारी बात इस वीडियो में मैंने आपको क्लियर करदी वीडियो अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिए और और रुद्राक्ष अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर हमसे कॉंटेक्ट जरूर करें जया महाकाल हर हर महादेव